नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने एजुकेशन और सबसे तेज़ न्यूज़ वाले चैनल में। फ्रेंड, चैनल पर फर्स्ट बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर जरूर प्रेस करें, क्योंकि फ्रेंड्स आपको पता है कि चैनल के द्वारा आपको रोजाना आंगनबाड़ी से संबंधित, होमगार्ड से जुड़ी और फ्रेंड्स देश विदेश से जुड़ी तमाम खबरों की अपडेट सबसे पहले आपको प्रोवाइड करवाई जाती है। दोस्तों आज हो चुकी हैं 7-अप्रैल-2020। आज के जो प्रमुख आंगनबाड़ी आशा वर्करों से जुड़ी अलग अलग राज्यों से जो महत्वपूर्ण खबरों की अपडेट है वो आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलने वाली हैं। वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण बनने वाली हैं, तो जो भी आंगनबाड़ी बहन इस वीडियो को देख रही है उनसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को बिना स्किप किए देखें, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करके दोस्तों के साथ भी शेयर जरूर कीजिएगा। तो दोस्तों मानदेय बम्पर बढ़ोतरी आदेश मिलेगा अतिरिक्त वेतन हजार रुपये, सरकारी कर्मचारी घोषित चौबीस हज़ार रुपये वेतन प्लस पेंशन। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना को टाइम वेस्ट के इस वीडियो को शुरू करते हैं और जान लीजिए पूरी अपडेट। तो दोस्तों सबसे पहली अपडेट हमें मिली है दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हो कोरोना वायरस 2 लाख आंगनबाड़ी कर्मियों को ऑनलाइन डायलॉग सेशन के माध्यम से दी जाएंगी ट्रेनिंग। नई दिल्ली से अपडेट है, यहाँ पर आप देख सकते हो पोषण अभियान। महिला एवं बाल विकास मंत्रालय 21 दिन का लॉकडाउन बंद खत्म होने के बाद गर्भवती महिलाओं और स्तनपान कराने वाली माताओं की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए नियमित रूप से आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं के साथ ऑनलाइन संवाद सत्र आयोजित कर रहे हैं। और सूत्रों ने बताया कि मंत्रालय ने इन संवाद सत्रों के माध्यम से 2 लाख से अधिक आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं से बातचीत भी की है। और एक सूत्र ने बताया कि महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ने डिजिटल मंच का इस्तेमाल करके उन करके उनके साथ जागरूकता सत्रों की एक श्रृंखला शुरू की ताकि यह सुनिश्चित किया जा सके कि सबसे पहले कतार में रहने वाली आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को कोविड नाइन्टीन यानी कि लॉकडाउन समाप्त होने के बाद भी से खुद को सुरक्षित रखने के लिए उपायों के बारे में सही जानकारी मिल सके। और सूत्रों ने बताया कि मामले पर सरकार स्वास्थ्य विशेषज्ञों के संपर्क में है। और एक अन्य सूत्र ने बताया कि 15 अप्रैल के बाद सभी गर्भवती महिलाओं और स्तनपान कराने वाली माताओं को पोषण संबंधी आवश्यक आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए एक विशेष ध्यान भी दिया जा रहा है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो इस लॉकडाउन के बाद सभी आंगनबाड़ी बहनों द्वारा जो गर्भवती माता है, गर्भवती महिलाएं, स्तनपान कराने वाली माता है, उनको पोषण संबंधी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए विशेष दिशा निर्देश दिए जाएंगे। और उन्होंने बताया कि रविवार को महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ने कोविड नाइन्टीन पर डिजिटल संवाद का आयोजन किया और जिसमें महिलाओं और बच्चों पर पड़ने वाले कोरोना वायरस के मनोवैज्ञानिक प्रभाव पर चर्चा की गई। और राष्ट्रीय स्वास्थ्य आयोग ने सूत्रों ने बताया कि घरेलू हिंसा पीड़ितों की मदद करने के लिए आयोग ने 15 से अधिक गैर सरकारी संगठनों की एक टास्क फोर्स बनाने का फैसला लिया ताकि महिलाओं की जरूरत के हिसाब से मदद की जा सके।
और नेक्स्ट अपडेट यहाँ पर आप देखो मध्य प्रदेश के इंदौर से इंदौर के बाद बहरोड में भी एएनएम व आशा का सहयोगिनियों पर से हुआ है अभद्रता का व्यवहार। अपडेट हमें पाँच अप्रैल की है फ्रेंड्स, देख सकते हो आप। लेकिन फ्रेंड्स आपको पता है हमारा चैनल आंगनबाड़ी से जुड़ा हुआ है और लेटेस्ट खबरों से जुड़ा हुआ है, इसलिए आपको प्रत्येक खबर देना हमारा बहुत ही बड़ा कर्तव्य है। यहाँ पर दे रखा है कि थाना क्षेत्र के नारेड़ा खुर्द गांव में कोरोना वायरस को लेकर गांव में सर्वे कर रही डुमरोली प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र की एएनएम व आशा सहयोगिनी के साथ अभद्रता व राजकार्य में बाधा डालने का मामला दर्ज हुआ है। थाना अधिकारी जितेंद्र सोलंकी ने बताया कि डुमरोली प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र की एएनएम राजबाला व आशा सहयोगिनी बबली नारेड़ा खुर्द गांव में कोरोना सर्वे करने के लिए गांव में अभिषेक पुत्र ओम प्रकाश के घर पहुंची, जिसे स्वास्थ्य विभाग ने होम आइसोलेशन में रखा गया था। और मुख्य चिकित्सा व स्वास्थ्य अधिकारी के नोटिस अभिषेक के घर पर चस्पा किए गए थे, जिसको अभिषेक व उसके पिता ओम प्रकाश ने फाड़ दिया। और सर्वे के दौरान जब स्वास्थ्य विभाग की टीम उसके घर पर गई तो उन्होंने टीम के साथ अभद्रता की और गालियां देने लगे और टीम ने घटना की सुरक्षा सूचना सरपंच व पंचायत सहायक को दी और जिसके बाद सभी लोग मौके पर पहुंचे तो अभिषेक व उसके पिता ओम प्रकाश ने उनके साथ भी अभद्रता कार्य में बाधा डाली है, जिसकी शिकायत एएनएम और राजबाला व आशा सहयोगिनी बबली ने प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र के प्रभारी को दी। और इसके बाद बीसी बीसीएमएसओ डॉक्टर गजराज यादव ने बहरोड पुलिस थाने में उक्त मामले को लेकर पत्र लिखा और पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। तो, तो फिर दोस्तों आप देखते हो बहुत ही बड़ी अपडेट है कि कोरोना सर्वे में जा रही अपनी जो ड्यूटी कर रही है एएनएम आशा सहयोगिनी से अभद्रता का व्यवहार के कारण इनके खिलाफ लिखा गया है। दोस्तों एफआईआर दर्ज की गई है। और नेक्स्ट अपडेट यहाँ पर आप देखो जागरण ऑनलाइन न्यूज़पेपर है, उसी के माध्यम से हमें ये जानकारी मिली है कि आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं के साथ ऑनलाइन जागरूकता सत्र आयोजित कर रही है सरकार। दोस्तों अपडेट हमें नई दिल्ली से मिली है। यहाँ पर आप देखो कि महिला एवं बाल विकास मंत्रालय इक्कीस दिन का लॉकडाउन खत्म होने के बाद गर्भवती महिला और स्तनपान कराने वाली माताओं को सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं के साथ ऑनलाइन जागरूकता सत्र आयोजित कर रही है। और सूत्रों ने बताया कि जागरूकता सत्रों के अनुसार मंत्रालय दो लाख से अधिक आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं तक पहुंच गया है और महिला और बाल विकास मंत्रालय ने डिजिटल प्लेटफॉर्मों का उपयोग करके आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं के साथ जागरूकता सत्रों की एक श्रृंखला शुरू की ताकि लॉकडाउन खत्म होने के बाद भी उन्हें कोविड नाइन्टीन से खुद को सुरक्षित रखने के उपाय की जानकारी दी गई है। और नेक्स्ट अपडेट यहाँ पर आप देखो कोविड नाइन्टीन सरकार आंगनबाड़ी कर्मी के साथ लगातार संवाद सत्र आयोजित कर रही है। दोस्तों यहाँ पर अपडेट देख सकते हो आप, बहुत ही जरूरी अपडेट नई दिल्ली से मिली है कि पाँच अप्रैल भाषा महिला एवं बाल विकास मंत्रालय इक्कीस दिन का लॉकडाउन बंद खत्म होने के बाद गर्भवती महिला और स्तनपान कराने वाली माताओं की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए नियमित रूप से आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं के साथ ऑनलाइन संवाद सत्र आयोजित कर रही है। और सूत्रों ने बताया कि मंत्रालय ने संवाद सत्रों के माध्यम से दो लाख से अधिक आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं से बातचीत करने का जो मामला भी तैयार कर लिया है।
और नेक्स्ट अपडेट उत्तर प्रदेश के बागेश्वर से है कि आंगनबाड़ी व आशा कार्यकर्ताओं ने घर घर जाकर बांटा है राशन। दोस्तों यहाँ पर पाँच अप्रैल की अपडेट यहाँ पर आप देख सकते हो, live Hindustan dot com online news paper है, उसी के माध्यम से हमें ये अपडेट मिली है। जिले में कोरोना संक्रमण को रोकने के लिए प्रशासन पूरी मुस्तैदी से काम कर रहा है। आंगनबाड़ी कार्यकर्ता घर घर जाकर टेक होम राशन का वितरण कर रही हैं। जिले से बाहर से आने वाले लोगों की कड़ी निगरानी की जा रही है। इसके लिए दो कंट्रोल रूम भी बनाए गए और पुलिस भी इन पर सख्ती से नज़र रखे हुए हैं। डीएम रंजना राजगुरु ने बताया कि घर घर राशन टीएचआर बांटने के लिए सात सौ चौदह आंगनबाड़ी और चार सौ आशा कार्यकर्ताओं को प्रशिक्षण भी दिया गया है। और जो गर्भवती और दात्री महिलाओं को उनके निवास पर टीएचआर उपलब्ध कराया जा रहा है। और उन्होंने बताया कि होम या संस्थागत क्वारंटाइन में रहने वालों को सेहत पर लगातार नज़र रखी जा रही है और सेहत में किसी तरह का बदलाव होने पर रैपिड रिस्पॉन्स टीम तत्काल उनका सेहत परीक्षण कर लेती है। और अगली अपडेट यहाँ पर आप देख सकते हो, बहराइच शासकों को दो माह से अलग अलग से मिलेगी एक एक हज़ार रुपये की प्रतिपूर्ति, यानी कि मानदेय के अलावा मिलेगी दोस्तों ये राशि। कोरोना सर्वे सर्वे की जो ड्यूटी की राशि है वो मानदेय के अलावा एक एक हज़ार रुपये की दी जाएंगी। अप्रैल, मार्च, अप्रैल और मई तीन महीने तक मिलेगी दोस्तों। यहाँ पर आप देखो उत्तर प्रदेश में अपडेट मिली है कि लॉकडाउन के बीच दूसरे राज्यों और जनपदों से गाँव लौट रहे लोगों की आशा सहयोगियों के माध्यम से शीघ्र ट्रैफिक ट्रेनिंग ट्रैकिंग की जा कराई जा रही है। और प्रमुख सचिव स्वास्थ्य अमित मोहन प्रसाद ने इस बारे में प्रदेश के सभी जिलाधिकारी और मुख्य चिकित्सा अधिकारी को पत्र भेजकर इसका कड़ाई से पालन करने के निर्देश दिए गए हैं। इसके लिए आशा कार्यकर्ताओं को अप्रैल और मई में एक एक हज़ार रुपये अतिरिक्त प्रतिपूर्ति राशि दी जाएंगी और आशा संगठन को इस दौरान क्षेत्र के प्रति अतिरिक्त भ्रमण पर एक हज़ार रुपये अधिकतम पाँच सौ रुपये प्रति माह दिए जाएंगे। और नेक्स्ट अपडेट यहाँ पर आप देख सकते कि एएनएम आंगनबाड़ी और आशा कार्यकर्ताओं ने बाहर से आए लोगों को दी है जानकारी, होगी अब कार्रवाई। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए सोमवार कंट्रोल रूम का भी गठन किया गया, जिसमें ग्राम पटवारी के साथ साथ ग्राम की आशा कार्यकर्ता, एएनएम एवं आंगनबाड़ी कार्यकर्ता की ड्यूटी भी लगाई गई है। नायब तहसीलदार द्वारा प्रतिवेदन किया गया है कि हकीम खेड़ी में उनतीस फरवरी उनतीस व्यक्तियों की सूची प्राप्त हुई है और जिन्हें होम क्वारंटाइन कराया गया है और जिसमें सूची के आधार पर छोटू पुत्र पूरन सिंह घर पर नहीं मिला। आशा कार्यकर्ता मालती बाई एवं आंगनबाड़ी कार्यकर्ता नवरदी बाई भी अनुपस्थित पाई गई है। इस दौरान ग्रामीणों ने बताया कि अन्य व्यक्ति भी कोलकाता तथा चेन्नई से आए हैं जिनका नाम सूची में नहीं था और एएनएम आशा कार्यकर्ता तथा आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं की अनुपस्थिति के कारण सभी व्यक्तियों का स्वास्थ्य परीक्षण नहीं करवाया जा सकता। इसके साथ ही नायब तहसीलदार द्वारा बाहर से आए सभी लोगों को होम क्वारंटाइन करने का पालन के निर्देश दिए गए हैं। और नेक्स्ट अपडेट यहाँ पर आप देख सकते हो आशा कार्यकर्ताओं ने संभाली कमान, ले रही है हेल्थ रिपोर्ट। दोस्तों इस फोटो में भी आप देख सकते हो आशा बहनों द्वारा किया जा रहा है घर घर का सर्वे और हेल्थ रिपोर्ट दी जा रही है। कोरोना के खिलाफ अब आशा कार्यकर्ताओं ने कमान संभाल ली है। हर कार्यकर्ता एक दिन में 25 घरों का निरीक्षण कर रही हैं और जांच की पूरी रिपोर्ट तैयार कर संबंधित पीएससी प्रभारी को सौंपा गया है। आठ दिनों में ग्यारह सौ आशा कार्यकर्ता पूरे जिले की जांच कर उसकी रिपोर्ट देगी और जांच के दौरान यदि किसी की भी तबीयत खराब होने की सूचना मिल रही है तब मेडिकल टीम उस व्यक्ति की पूरी तरह जांच भी करेगी। हल्का शक या संदेह होने पर कोरोना से संबंधित जांच की जाएंगी और संबंधित पूरे परिवार को क्वारंटीन में रखा भी जाएगा। और नेक्स्ट अपडेट यहाँ पर आप इसको बजट नहीं, जिले की आंगनबाड़ी कार्यकर्ता सहायिका को तीन माह से नहीं मिला है वेतन। दोस्तों देखो बहुत ही बड़ी अपडेट है कि आंगनबाड़ी बहनों को तीन माह से नहीं मिला है वेतन, दो माह से उधार लेकर चला रही घर, अप्रैल माह में भी रहेगी यह स्थिति। जिले में तीन हज़ार सात सौ अस्सी आंगनबाड़ी कार्यकर्ता एवं सहायिका को तीन माह से वेतन नहीं मिला है। उन्हें घर परिवार के कार्य करने में परेशानी आ रही है। वेतन नहीं मिलने को लेकर अधिकारी बजट का अभाव बता रहे हैं, इसके चलते अप्रैल का भी वेतन मिलने की संभावना नहीं है। तो दोस्तों ये थी आज की जो प्रमुख आंगनबाड़ी आशा वर्करों से जुड़ी जो मुख्य खबरों की अपडेट है, उनकी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिल गई होगी। अगर फ्रेंड्स आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ भी शेयर जरूर कीजिएगा। और इसी तरह की आगे की और आंगनबाड़ी होमगार्ड संबंधी जो भी लेटेस्ट खबर की अपडेट पाना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर जरूर प्रेस करें। और अंत में फ्रेंड्स आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद जो मैं इस वीडियो को देखने के लिए आपने अपना कीमती टाइम निकाला। भगवान करे आपका दिन बहुत ही बहुत शुभ हो। मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय Bharat। Thanks for you watching my video.